हिमाचल में आज से करोना कर्फिव में दी गए धीर के चलते सुबह 6 बजे से सडकों पर HRTC की बसे दोड़ना शुरू हो गई बसों में सवारियां तो कम तिखी लेकिन आने जाने वाले लोगों को काफी रात मिली आज से सभी ऑफिस में 50 फिजदी स्ठाप पहुंचा सरकारी बसों के चलने के कारण ऑफिस पहुंचने बालों को सुबजा दी गई बसों के चलकों वा परिचलकों को फेस शील्ड मास्क पहने के साथ सानिटाइजर का इस्तमाल करने के नरदेश दी गए हैं पचास फिजदी आधरिव के साथ बसें चल रही हैं हलांकि नीची बस ऑपरेटर ने विशेश रोट टेक्स और टोकन टेक्स पूरा माफ ना करने के ब्रोद में बसें ना चलाने का फैसला लिया है लेकिन जिला कंगड़ा में कुछ एक नीची बसें सड़क पर दोड़ती नजरा रही हैं उधर टैक्सी बार नीची बहां सौफिस्दी सवारी के साथ चलने शुरू हो गए हैं बाजारों में भी आज शाम पांच वेसे दुकाने खुली रहेंगी लेकिन शानी बार और रविवार को सिर्फ जरूरी समान के दुकाने खुली रहेंगी पहले की तरह रोजाना शाम पांच वेसे सुव्य पांच वे तक करोना करकी जरे रहेगा वही आज से मानकर चलिए कि प्रदेश भर में करीब करीब 3,000 से जादा होटलों के ताले भी खुल गए हैं प्रेटकों को हिमाचिन में प्रदेश के लिए COVID-19E पास पोर्टल पर पंजी करना अनवार्या किये गये है उसके बाद ही सीमा बर्देनाथ फुलिस प्रेटकों को रवेश करने देगी पिछले कल रविवार से ही प्रेटकों की भारी आमद प्रदेश में देखने को मिल गई थी प्राइबेट लिए तो इस वाज़ा से भी प्राइबेट चलनी चाहिए तो आपकी दिक्क्त है तरी मी जाना हो कुछ भी वता ही है कि पहले आप अपना परीचे दे और आप कहां से आये है मंद दीपा ठाकुर है और मैं चंटी को श्रोक से आई हूं जीना सोगिन का चुछ गाहा है इस ताइम पर कोई परसनल गाडी वाज़ा बसनल वीकल से आ सकते है या फिर हम वीकल वागए जो देखी करके आ सकते हैं जिस तरह से देखी प्राइवेट बस से ना चलने से हमें तो बहुत जा नुक्सान हुआ है क्योंकि हमारे वहां पर एक यह सथकारी बस है बाती सब प्राइवेट बस है तो टाइम टाइम से बस आती है लोगों काना जाना मुश्किल हो गया क्योंकि बस में 50% सीट से सब्सकार को सोचना चाहिए उनके बारे में जो भी टैक्स वगरा माफ जो गॉर्मेंट बसिज के हुए है वो तो उन्हें प्राइवेट बसिज के भी करवाने चाहिए क्योंकि उनका भी वही होजगार है और अब लोग जादा रिक्त में आ रहे है क्योंकि सब्स एतनी कम ह प्राइविट बसे भी नहीं है तो प्राइविट बसे वालों को छूप गए है राखि वो भी अपना रोजगार देख सकते हैं पेल टीबी के लिए शिमला सेथ पुश्पेंदर की रिपोर्ट क्योंकि वालों से बड़िए और देख सकते हैं